Hello friends, this is Pawan Chaudhary, welcome to Saarthi Education. MPPSC, Vyapam और यूपीएससी और इन सभी एग्जाम्स के लिए this is one of the most important course NCERT class sixth हम लोग पढ़ रहे हैं और इसके अंदर हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर ट्वेल्व क्लास सिक्स का। एंड इसके पहले हम बाकी के चैप्टर्स आठ चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं। कुछ चैप्टर्स थोड़े से आगे पीछे हैं, जैसे अभी मैं ट्वेल्थ पढ़ रहे हैं, इसके बाद हम इलेवेंथ और नाइन्थ पढ़ेंगे, तो थोड़ा सा ऑर्डर आगे पीछे, बट चैप्टर जितने भी आपके बारह हैं वो सभी कंप्लीट होंगे। ठीक है, चलिए, तो this is chapter number twelve और उसके पहले आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से कोर्सेज हैं अनअकैडमी पर चल रहे हैं। तो MPPSc mains पेपर फोर का एक कोर्स चल रहा है जिसके अंदर यूनिट नंबर टू हम पढ़ रहे हैं। उसके अलावा डिटेल कोर्स है MPPSC mains paper two, paper two का पूरा सिलेबस मैं आप लोगों को कंप्लीट करा रहा हूँ, इसमें पार्ट भी चल रहा है। उसके बाद आपका mppsc prelims के लिए कोर्स चल रहा है जिसमें प्रीलिम्स का पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट किया जा रहा है, जहाँ पर यूनिट नंबर जो सिक्स है, जो इंडियन पॉलिटी एंड इकोनॉमी है, वो चल रहा है। उसके अलावा एक नया कोर्स फिफ्टींथ ऑफ अगस्त से स्टार्ट होगा, पंद्रह अगस्त से स्टार्ट होगा। It is the MPPSC mains twenty twenty part one, paper one part A. ठीक है, तो जो हिस्ट्री वाला पार्ट है वो मैं करूंगा और उसके बाद जो पार्ट बी है, मतलब it's geography part, वो आपका सितंबर के अंदर वहाँ पे लॉन्च किया जाएगा। उसके अलावा सितंबर में एक और कोर्स लास्ट में आएगा। ये कोर्स जो होगा वो इंडियन पॉलिटी इकोनॉमी है, वो इकोनॉमी के लिए प्री और मेंस दोनों के लिए <coughs> आपका कॉमन होगा। और उसी के साथ एनसीईआरटी का जो सीरीज़ है वो आपका सुबह नौ बजे अनअकैडमी का जो चैनल है, अनअकैडमी एमपीपीएससी व्यापम, वहाँ चल रहा है। उसके अलावा पेपर थ्री और पेपर वन के कोर्सेज हैं ट्वेंटी नाइनटीन के लिए चल रहे हैं। आप मेरा जो कोड है power live, you can use this code. If you are using this code you will get ten percent discount on the plus courses, दस परसेंट डिस्काउंट पा सकते हैं। And this is my Telegram ID है, टेलीग्राम चैनल है, और उसके अलावा uh, ये मेरा मोबाइल नंबर है जहाँ पर आप जाके मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं या टेलीग्राम कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको इस लेक्चर का जो पीडीएफ है वो पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, चैप्टर नंबर ट्वेल्व है building painting and the books, इमारतें, चित्र और किताब। तो इनके द्वारा क्या क्या स्टोरीज हमको सुनाई गई या किस प्रकार से हमको चीज़ों के बारे में पता चलता है, तो क्या क्या चीज़ें हैं इसके अंदर। पहले हम बात करेंगे आयरन पिलर की, ठीक है, उसके बाद building in the bricks and stone, ईंट और पत्थरों की इमारतें हैं। उसके बाद how were the stupa and temple were built, कि कैसे बने, paintings, the world of the books, किताबों की दुनिया, और recording and preserving the old stories, पुरानी पुरानी जो कहानियां हैं और उनका संरक्षण, उनका संकल्प, उनका संकलन। और उसके बाद जो आम स्टोरी टेलर्स होते हैं, आम लोग हैं, उनके द्वारा कौन कौन सी स्टोरी सुनाई जाती है। एंड लास्ट में हम बात करेंगे writing books on the science, विज्ञान की जो पुस्तकें हैं, तो विज्ञान की कौन सी पुस्तक वहाँ पर आपको एंशिएंट समय में या <coughs> आपका जो प्राचीन समय था उस समय वहाँ पर आपकी लिखी गई। ठीक है, तो अगर हम बात करें आयरन पिलर की, तो देखो एज you know कि जो लोह युग है या आपका जो लोहे का युग जिसको हम बोलते हैं, तो वो लोहे का युग आपका एक स्पेशली आपका जो महाजनपद का जो पीरियड था उस समय एक लोह युग माना जाता है। लोहे का आविष्कार उस समय हुआ, लोग लोहे का उपयोग करने लगे। लेकिन उसके पहले एक जो आयरन पिलर है, इस iron pillar is very important. ये अभी दिल्ली का जो मेहरौली है वहाँ पर एक बड़ा सा पिलर वहाँ पर लगा हुआ है और ये जो पिलर है ये एक तरीके से बताता है कि किस प्रकार से इंडिया के अंदर जो क्राफ्ट है उसका डेवलपमेंट वहाँ पर हुआ। अगर अभी भी इसको आप देखोगे तो कुतुब मीनार का जो एरिया है उसके सेंटर के ऊपर यहाँ पर लगा हुआ है और उसके अंदर जो रस्टिंग है, रस्टिंग मतलब आपका जो जो जंग वगैरह है वो अभी भी इतना ज़्यादा नहीं लगा है, थोड़ा बहुत तो जंग लगेगा क्योंकि दिल्ली का क्लाइमेट बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड हो गया है और उसके कारण थोड़ा बहुत रस्टिंग इसके ऊपर यहाँ पर आपका हो रहा है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट है, 7.2 मीटर इसका हाइट है, 7.2 मीटर हाई है और 3 टन की इसकी जो है वो आपकी इसका वजन वहाँ पर है। और इसको वहाँ पर तकरीबन 1500 साल पहले जो है इसको बिल्ड किया गया था और अभी भी as it is, almost as it is, आप एज it is तो नहीं बोल सकते, ऑलमोस्ट एज it is वहाँ पर अभी लगा हुआ है, ठीक है। अब इसकी जो मेन चीज़ है कि उसके ऊपर एक राजा का नाम लिखा हुआ है, the king was called the Chandra, ठीक है। अभी चंद्र से हम पता नहीं लगा सकते कि चंद्र कौन है, तो कुछ लोगों का मानना है कि जो चंद्रगुप्त थे या कोई जो गुप्ता डायनेस्टी था उस समय के राजाओं के समय पे इसका जो इंस्क्रिप्शन है, इस इंस्क्रिप्शन को वहाँ पर आपका उस समय वहाँ पर आपको लिखा गया होगा या इस पिलर को उस समय वहाँ पर आपका बनाया होगा। तो ये जो पिलर है ये हमको बताता है कि एंशिएंट टाइम में हमारा जो स्टोरी था या किस प्रकार से हमारे जो आर्ट एंड क्राफ्ट थे वो किस प्रकार से यहाँ पर आपके डेवलप हुए थे। उसके बाद एंशिएंट टाइम में जो मेट्रोलॉजी था या मेट्रोलॉजी मतलब जो ये धातु विज्ञान था, तो उसके बारे में हमको बात करते हैं। जैसे हड़प्पन टाइम में अगर आप देखोगे तो हड़प्पन टाइम में हमको कई सारी जो मूर्तियाँ मिली हैं, जैसे एक डांसिंग गर्ल है उसका एक स्कल्पचर है, वो स्कल्पचर वहाँ पे मिला है। तो हमको बताया था किस प्रकार से जो आर्ट एंड कल्चर है वो एंशिएंट टाइम पर भी वहाँ पर आपका डेवलप था और किस प्रकार से जो कॉपर है, कॉपर का जो मेट्रोलॉजी है वो मेट्रोलॉजी का उपयोग वहाँ पर आपका उसके अंदर <coughs> किया जाता था। खैर उसके बाद धीरे धीरे जो आयरन है, आयरन आने वाले समय में आया। उसके बाद जो their manufacturing bronze by mixing copper और टिन, तो कॉपर और टिन को मिला के ब्रॉन्ज है, ब्रॉन्ज का निर्माण किया। और स्पेशली ब्रॉन्ज के कई सारी जो मूर्तियाँ वगैरह हैं, कई सारे स्कल्पचर हैं, वो कई सारे स्कल्पचर्स वहाँ पर आपके बनाए जाते थे, क्योंकि जो कॉपर है वो इतना ज़्यादा स्टेबल नहीं होता है या कॉपर का ज़्यादा उपयोग नहीं हो पाता था। टिन मिला के जो ब्रॉन्ज है वो ब्रॉन्ज बड़े लेवल के ऊपर, या आपका जो तांबा है वो मतलब आपका जो कांसा है वो कांसे के उपयोग काफ़ी बड़ी मात्रा में किया जाता था। और अभी भी कांसे का उपयोग जो है अलग अलग प्रकार की जो मूर्तियां हैं उन मूर्तियों को बनाने के अंदर यहाँ पर हम करते हैं, ठीक है। तो उस समय पे हड़प्पन फेज़ में इसका उपयोग होता था। खैर you know that कि उस समय पे इंसान के पास जो आयरन का नॉलेज था या लोहे का नॉलेज नहीं था, और बाद में इंसान ने जो आयरन एज है या लोह युग आया तो लोह युग के समय में इंसान ने इसका उपयोग जो है आगे जाके करना वहाँ पर आपका स्टार्ट किया। तो उसके बाद के समय में जो लोहा है वो लोहे का उपयोग करना स्टार्ट हुआ, और जैसे ही हमने लोहे का उपयोग करना शुरू किया तो इंसान का जो पूरा लाइफ है, पूरा लाइफ चेंज हो गया, क्योंकि इसके पहले ब्रॉन्ज या फिर कॉपर है उसका उपयोग हम खेती वगैरह करने के लिए या एग्रीकल्चर के लिए नहीं कर सकते, जबकि आपका जो लोहा था, जो आयरन था, उसका उपयोग ऑब्वियसली बात आपको पता है कि मूर्तियाँ वगैरह नहीं बनाई जाती उसके, लेकिन फिर भी स्कल्पचर्स के अलावा आपका जो हथियार बनाने में या फिर आपके जो दूसरे प्रकार के औजार वगैरह बनाने में एंड अदर देन that आपके जो प्लो वगैरह हैं या हल वगैरह हैं उसको बनाने में काफ़ी बड़ी मात्रा में लोहे का उपयोग वहाँ पर आपका किया जाता था, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं buildings in the brick in the stone की ईंटों और पत्थरों की इमारतें हैं। तो कई सारी इमारतें उस समय बनी। पहले के चैप्टर्स में हम हड़प्पन की जो स्टोरी है वो हड़प्पन की स्टोरी देख चुके हैं कि किस प्रकार से हड़प्पन के अंदर ईंटों का बड़ा जो शहर था वो शहर हमको देखने को मिलता है। तो इसी प्रकार से कई सारे जो स्टेचूज़ थे, जैसे कई सारे ऐसे आपकी बिल्डिंग्स थे जिसके अंदर स्तूप जो है, स्तूप आर वेरी इंपॉर्टेंट कि जो स्तूपाज हैं वो स्तूपाज आपके क्रिएट किए गए। और इन स्तूपों के अंदर जो है आपको पता ही है कि बुद्ध धर्म के अंदर जो पूजा वगैरह है इन स्तूपों की पूजा की जाती है। तो उस समय पे जो स्तूप हैं उन स्तूपों को बिल्ड किया गया और उस समय का जो आर्किटेक्चर था, उस समय की जो वास्तुकला थी उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल वहाँ पर आपका कि स्तूप हुआ करता होगा। तो स्तूप का मतलब होता है माउंड, या इसका मतलब होता है टीला है। तो एक टीला होता है जिसके नीचे कई सारी चीज़ें आपकी रखी होती है, स्पेशली जो बुद्धिस्ट संत वगैरह होते हैं तो उनसे संबंधित कई सारी चीज़ें रखी होती है, ठीक है। अब ये जो आकार है, इसका साइज़ है, तो अलग अलग साइज़ के स्तूप होते हैं। जैसे हमारा सांची का स्तूप है तो उसकी ऊंचाई काफ़ी ज़्यादा है। उसके अलावा हमारे यहाँ पे जो सीहोर के अंदर जो स्तूप्स वगैरह मिलते हैं, थोड़े बहुत मिले हैं, तो वहाँ पर उनका जो हाइट है वो काफ़ी छोटा है। कुछ काफ़ी ऊंची हाइट वाले जो हैं वो काफ़ी ऊंची हाइट वाले मिले। तो अलग अलग प्रकार की हाइट के जो स्तूप हैं वो अलग अलग स्तूप वहाँ पर आपको मिलते हैं। अब इन स्तूपों के अंदर होता क्या है, इन स्तूपों के अंदर कुछ बॉक्सेस होते हैं, कुछ आपके बक्से वगैरह होते हैं, और उन बक्सों में जो या तो बुद्ध हैं या बुद्ध के जो इंपॉर्टेंट शिष्य थे उनसे रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो चीज़ें वहाँ पर आपकी रखी जाती हैं, है ना। जैसे अगर हम बात करें कि उनका जो टीथ है, उनका दांत हो गया, या उनके बोन हैं, या उनके एशेज़ हैं, वो रखे गए। जैसे बुद्ध की जब डेथ हुई तो बुद्ध की डेथ के बाद बुद्ध की जितनी भी जो बॉडी पार्ट्स थे या फिर उनके जो भी जो एशेज़ वगैरह थी उनको आठ अलग अलग जगहों पे अष्ट स्थानों के ऊपर वहाँ पर आपका रखा गया, ठीक है। और उनका ड्रैपरी है वो कहीं और रखा गया। तो इस प्रकार से आठ अलग अलग जो स्थान है वहाँ पर उनकी जो ऐश है या फिर उनका जो जहाँ पर टीथ था उससे वहाँ पर बनाया गया। तो उस प्रकार से उन स्तूपों के अंदर उन चीज़ों को वहाँ पर आपका रखा गया। तो उनको मरने के बाद उनके जो बॉडी पार्ट्स है which is very important. और इस प्रकार से एक रैलिक कैस्केट होता था, या जो एक जो रैलिक का या फिर हड्डियों का एक पूरा जो ऐश हो, वो होता था, उसको वहाँ पर उसके अंदर धातु मंजूषा के अंदर वहाँ पर आपको उसको रखा जाता था। इस प्रकार से जो भी चीज़ें थी बुद्ध से या उनके शिष्यों से संबंधित, तो वो उन स्तूपों के अंदर उनको आपका सेव करके रखा जाता था, ठीक है। देखिए ये स्तूप है आपका, तो ये तो सांची स्तूप, और ये आपके कहा जाता है कि अशोक के टाइम पर इसको वहाँ पर आपका बनाया गया था, ठीक है। लेकिन अगर आप इसको देखोगे कि इसका जो बैक पार्ट है, मतलब जो एक्चुअल जो स्तूप आपको पीछे दिख रहा है, तो ये अशोक के टाइम पे बनाया गया होगा। उसके बाद जो प्रदक्षिणा पथ आपको दिख रहा है, ये जो पथ है जो आसपास घूमने के लिए या परिक्रमा के लिए बनाया गया है, वो बाद में बनाया गया। ये जो तोरण द्वार आपको दिख रहा है या इसका जो गेटवे आपको दिख रहा है, ये गेटवे बहुत बाद के समय में आपका बनाया गया, जबकि इसका जो स्तूप है उसके ऊपर जो हर्मिकाज वगैरह हैं ये काफ़ी लेटर पीरियड में बनाई गई। तो स्टार्टिंग में जो स्तूपास थे उनके ऊपर सिंपली एक माउंट है, एक माउंट होता था, एक ऐसा चबूतरा जैसा, मतलब ऐसा माउंट है, इस प्रकार का माउंट होता था और बहुत ज़्यादा उसके ऊपर कोई स्ट्रक्चर्स वगैरह नहीं बनते थे। तो बाद के समय में इस प्रकार के कई सारे जो स्ट्रक्चर्स हैं वो स्ट्रक्चर्स वहाँ पर आपको उसके अंदर रखे गए, ठीक है। तो बाद में फिर उसको पहले उसको मिट्टी से ढका गया, फिर बाद में उसको जो कच्ची ईंटें हैं उससे पैक किया गया, फिर बाद में पक्की ईंटें और कई सारे दूसरे स्टोन्स वगैरह हैं उनसे वहाँ पर आपको ढकने की कोशिश की गई। तो समय के साथ में कई सारे बदलाव हैं, कई सारे चेंजेस हैं, कई सारे चेंजेस उसके ऊपर आपके आते रहे, ठीक है। उसके अलावा उसमें एक प्रदक्षिणा पथ होता है। प्रदक्षिणा पथ जैसे जो हिंद हमारे मंदिरों के आसपास जो परिक्रमा करने के लिए एक रास्ता होता है, है ना, एक चारों तरफ हम मंदिर के घूम सकते हैं, वो जो प्रदक्षिणा पथ उसको बोलते हैं, या परिक्रमा मार्ग अभी अगर हम बोलेंगे, बट स्पेशली जो बुद्धिस्ट लैंग्वेज है या जो पाली वगैरह है या बुद्धिस्ट जो टर्म है उसके अंदर उसको प्रदक्षिणा पथ बोला जाता है। तो उस प्रदक्षिणा पथ को बनाया गया उसके चारों ओर की, ताकि लोग वहाँ पर घूम के उसकी परिक्रमा है, परिक्रमा कर सकें। और बाद में परिक्रमा करना काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। अभी भी अगर आप किसी बुद्धिस्ट टेम्पल में जाओगे या किसी बुद्ध मंदिर में जाओगे तो वहाँ पर आपको स्पेशली जो प्रदक्षिणा है वो प्रदक्षिणा आपको वहाँ पर आपको लगाना पड़ता है, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट था। बाद में जो रेलिंग वगैरह है वो रेलिंग वगैरह लगाई गई ताकि सेफली लोग वहाँ पर आपका प्रदक्षिणा वहाँ पर आपका उसके अंदर कर सके। तो ये दोनों चीज़ें जो है उसके अंदर, दोनों स्कल्पचर में, चाहे आपके रेलिंग हो या गेटवे हो, ये दोनों चीज़ें जो है उसके डेकोरेशन के लिए या उसको सुंदर लगे उसके लिए स्पेशली वहाँ पर आपका बनाया गया, ठीक है। उसके अलावा ये एक स्कल्पचर है अमरावती का, तो अमरावती में एक स्कल्पचर यहाँ पे मिलेगा। अब इसमें ऐसे कई सारे स्कल्पचर्स वहाँ पर हैं, अगर आपको दिख रहा होगा तो यहाँ पर आप देखोगे एक एलिफेंट है, दो एलिफेंट्स हैं, और एलिफेंट को लेके जो बुद्ध की कोई स्टोरी है वो स्टोरी यहाँ पर आपके बताई गई है कि बुद्ध के समय पर क्या चीज़ें हुई या बुद्ध से रिलेटेड कोई स्टोरी है, तो उस स्टोरी का जो डिपिक्शन है वो डिपिक्शन उसके अंदर किया गया है, ठीक है। तो ये बात हुई आपके बुद्ध स्तूप की। उसके एक इंपॉर्टेंट सेंटर हुआ करता था, centre is called the Amravati. अब अमरावती के अंदर भी काफ़ी बड़ा जो स्तूप है वो स्तूप मिला है, बट वो जो स्तूप है अमरावती का वो अभी एग्जिस्टेंस में नहीं है या अभी तक पूरी ऑलमोस्ट वो पूरा तरह से आपका ख़त्म हो चुका है। तो उसमें जो स्टोन की कार्विंग्स वगैरह हैं, कई सारे डेकोरेशंस वगैरह उसके अंदर मिले हैं। तकरीबन 2000 साल पहले, 2000 ईयर पहले ये स्तूप है वो स्तूप वहाँ पर आपका बना था, जो अभी एग्जिस्टेंस में नहीं है। जैसे हमारा जो सांची का जो स्तूप है जैसा दिखता है तो वो समय नहीं हुआ करता था, ठीक है। उसके अलावा कई सारे हिंदू टेम्पल्स थे, कई सारे हिंदू मंदिर थे उस समय पे, तो उन हिंदू मंदिरों को वहाँ पर आपका इरेक्ट किया गया। उसी समय पे कई सारे मंदिरों को भी बिल्ड किया गया है ना, स्पेशली जो भगवान विष्णु हैं, शिव है, दुर्गा हैं। तो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था कि शैविज़म या वैष्णविज़म या जो शक्तिज़म है उसका डेवलपमेंट है वो बड़े लेवल पर डेवलपमेंट हुआ और उनके कई सारे जो श्राइन्स हैं, उनके कई सारे मंदिर हैं, वो मंदिरों का निर्माण वहाँ पर आपका किया गया, ठीक है। उसके अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ थी वो था गर्भगृह, है ना। गर्भगृह हर मंदिर के अंदर एक गर्भगृह होता है और ये जो गर्भगृह होता है यहाँ पर जो भगवान है, जो गॉड है, है ना, जिनकी भी वहाँ पर मूर्ति है या जिनका भी मंदिर है वहाँ पर, तो उनको स्पेशली उस जगह पे वहाँ पर आपका रखा जाता है। उनकी जो मेन जो मूर्ति होती है या उनका जो भी मेन जो स्ट्रक्चर होता है वो उसके अंदर वहाँ पे, चाहे वो शिवलिंग हो या मूर्तियाँ हो, उस गर्भगृह के अंदर रखा जाता है। And it consider to be very sacred, काफ़ी सेक्रेड या काफ़ी उसको पवित्र उस एरिया को माना जाता है, ठीक है। और जो पंडित वगैरह हैं वो पूजा पाठ वगैरह उस एरिया पे करते हैं, काफ़ी सिंपल चीज़ें हैं, ठीक है। उसके बाद एक और टेम्पल है आपके भीतरगांव टेम्पल है, ये यूपी के अंदर आपका लोकेटेड है, ठीक है, भीतरगांव है। तो ये जो इनिशियल आपके जो टेम्पल्स थे उनमें से एक था। अभी आप यहाँ पे देखोगे कि इस मंदिर में इनिशियली आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं आपको शिखर वगैरह दिखाई देगा, जो अगर अब जब हम मेंस के लिए पढ़ेंगे डिटेल में तब हम इन टेम्पल का पूरा स्ट्रक्चर हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार से इनका डेवलपमेंट है, इनका विकास है, विकास का क्रम वहाँ पर हुआ। तो स्पेशली धीरे धीरे मंदिरों के अंदर पहले फ्लैट रूफ वाले मंदिर होते थे, फ्लैट रूफ मतलब एकदम समतल सतह उनकी होती थी, लेकिन बाद के समय में आप देखते हैं कि धीरे धीरे जो शिखर है वो शिखर आपके इंट्रोड्यूस होने लगे और बाद में शिखर एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर पार्ट एक बिल्डिंग का बन गया। अभी के समय में भी शिखर काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके होते हैं। उसके अलावा ज़्यादातर टेम्पल्स के अंदर मंडप होते थे, मंडप के अंदर स्पेशली लोग इकट्ठे होते थे मंडप हॉल के अंदर। और कोई भी मंदिर आपने देखा होगा उसके बाहर का एक, एक बड़ा सा आंगन होता है, बड़ा सा खुला एरिया होता है, तो मंडप होता है। तो मंडप भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट डेवलप हुआ जहाँ पर जो डेवोटीज़ हैं या जो आपके जो श्रद्धालु वगैरह हैं वो बैठ के वहाँ पे पूजा पाठ कर सकते हैं या दर्शन के लिए लाइन में लग सकते हैं, भजन वगैरह कर सकते हैं। तो उसके लिए आपके जो मंडप्स हैं उन मंडप्स का निर्माण वहाँ पर किया गया। जैसे ये महाबलीपुरम का एक मोनोलिथिक टेम्पल है, it's called the एकाश्मिक टेम्पल कहा जाता है। अब ये जो टेम्पल स्ट्रक्चर है ये एक अलग वैरायटी के टेम्पल स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसका नाम है मोनोलिथिक। लिथिक का मतलब होता है स्टोन और मोनो होता है सिंगल। तो एक सिंगल स्टोन से इसका पूरा निर्माण यहाँ पे किया गया। जैसे स्तूप की हमने बात की तो स्तूप कई सारे अलग अलग पत्थरों से मिलकर बनाया होगा, लेकिन ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ये एक ही पत्थर से या एक ही पूरा जो चट्टान थी उसको काट के वहाँ पर आपका बनाया गया था। तो it means वहाँ पर जो आर्ट एंड कल्चर था या जो स्कल्पचर्स वगैरह था काफ़ी ज़्यादा आपका डेवलप हुआ करता होगा कि वो लोग जो है इस प्रकार से एक सिंगल पत्थर को या बड़ी सी चट्टान है उस चट्टान को काटते थे और उस चट्टान को काट के वो लोग बड़े बड़े इस प्रकार के जो स्ट्रक्चर्स हैं उन स्ट्रक्चर्स का निर्माण वहाँ पर करते थे। तो सिंगल मोनोलिथिक जो टेम्पल है महाबलीपुरम के अंदर बनाया गया है, ठीक है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते थे कि इतनी बड़ी चट्टानों को काट के, ऑब्वियसली बात है अंदर भी इसके अंदर मंदिर वगैरह होंगे या बाकी चीज़ें होंगी, तो कितनी मुश्किल से बिना टेक्नोलॉजी के या बिना मशीन के, टेक्नोलॉजी तो थी ऑब्वियसली बात, लेकिन कितनी सारी मशीन्स का उपयोग किए बना इसका स्ट्रक्चर वहाँ पर आपका बनाया गया। तो ये बात हुई आपके मंदिरों की। अब बात यहाँ पर ये होती है कि how they were built, कि उनको कैसे बनाया गया। सबसे बड़ा सवाल ये है। एक स्टोरी मैं आपको बताता हूँ, है ना, जैसे आपने बाहुबली मूवी के अंदर भी देखा होगा किस प्रकार से वो बड़ा सा पत्थर जो है और बड़ा जो मूर्ति थी बाहुबली की उसको लोग वो खड़े करते हैं। तो साउथ के अंदर जो कावेरी पट्टनम है वहाँ पर एक टेम्पल है, एक टेम्पल का कंस्ट्रक्शन वहाँ पे हो रहा था और उसकी जो हाइट थी तकरीबन तकरीबन सेवेंटी टू एटी मीटर जो है उसका जो शिखर है उसकी बड़ी सी ऊंची हाइट हुआ करती थी। अब इतने ऊपर अगर पत्थर पहुंचाना है तो काफ़ी डिफिकल्ट है, ठीक है, कोई क्रेन वगैरह तो थी नहीं कि वहाँ पर आपका पहुंचा दिया। तो उन्हें क्या करा कि वहाँ पर उन्होंने तकरीबन तीन से चार किलोमीटर लंबा एक पाथ बनाया, एक रास्ता बनाया, और यहाँ से जो हाथी हैं, हाथियों को यहाँ पर तीन से चार किलोमीटर ऊपर चढ़ाया गया और उसके बाद हाथी ने यहाँ पर तीन से चार किलोमीटर चढ़ने के बाद यहाँ पर आके जो वो आपके जो भी पत्थर वगैरह है उस पत्थर को यहाँ पर आपका इम्प्लांट किया, उस पत्थर को यहाँ पर आपको रखा। तो ये इस प्रकार की टेक्नोलॉजीज़ वगैरह यूज़ की जाती थी, या और भी कई प्रकार के तकनीक हैं, इनका उपयोग करके इस प्रकार से मंदिरों का निर्माण है वो मंदिरों का निर्माण वहाँ पर आपका किया जाता था, ठीक है। अब अलग अलग स्टेजेस में इनका निर्माण वहाँ पर आपका हुआ है। पहले तो आपके जो भी अच्छी क्वालिटी के जो स्टोन है वो पत्थर ढूंढा जाता था कि पत्थर कहाँ पर मिलेगा। जैसे साउथ के कई सारे मंदिर हैं जहाँ पर आपको मार्बल या ऐसे स्टोन्स मिलेंगे जो स्पेशली नॉर्थ इंडिया में मिलते हैं, तो नॉर्थ इंडिया से मंदिर वो चीज़ें वहाँ पर ला के लेके जाते थे। कई सारी ऐसी चीज़ें मिलती है जो इंडिया में नहीं थी, वो रोमन्स के पास में थी, तो रोमन से ला के उन्होंने उनका डेवलपमेंट है वो मंदिरों का कंस्ट्रक्शन वहाँ पर आपको किया। ऐसे कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। उसके अलावा कई सारे पिलर्स वगैरह हैं, तो आपके स्टोन वगैरह को ढूंढने के बाद, उनको इकट्ठा करने के बाद उनको जो पिलर है तो उनके कार्व्ड पिलर हैं, वो पिलर वगैरह वहाँ पर आपके बनाए जाते हैं, बड़े वो पिलर वगैरह को इंस्क्राइब किया जाता है और उसके बाद फिर उनको धीरे धीरे वहाँ पर आपका माउंट किया जाता है। तो इस प्रकार से जो टेम्पल्स हैं उन टेम्पल्स का निर्माण वहाँ पर आपका शुरू हुआ। जैसे एक जॉन जो एक जैन मोनेस्ट्री है उड़ीसा के अंदर, और ये दो स्टोरी बिल्डिंग है, दो मंजिला इमारत वहाँ पर आपकी बनाई है, और ये भी मोनोलिथिक है। आप क्लियरली देख सकते हो कि ऊपर एक एक रॉक है और उस रॉक को कट करके उन्होंने ये मल्टी स्टोरी जो टेम्पल है, ये मल्टी स्टोरी टेम्पल वहाँ पर उन्होंने बनाया और कई सारे रूम्स वगैरह हैं, रूम का डेवलपमेंट भी किया है, ठीक है। तो ये बात हुई आपके स्ट्रक्चर्स की। अब हम बात करते हैं पेंटिंग्स की। तो अजंता, एलोरा या हमारे एमपी में बाघ केव है, तो उनकी अलग अलग पेंटिंग्स हुई। थोड़ा सा अगर पीछे जाएं तो आप देखोगे कि जो भीमबेटका वगैरह था, तो उस भीमबेटका वगैरह में कई सारे इस प्रकार के स्ट्रक्चर्स बनाए गए, इस प्रकार की कई सारी सॉरी पेंटिंग है वो पेंटिंग्स बनाई गई। बट वो जो पेंटिंग्स थी वो पैलियोलिथिक पीरियड की, पूरा पाषाण और मध्य पाषाण काल की थी। लेकिन धीरे धीरे इंसान जब डेवलप हुआ तो आपके during the fifth century, six century, eight century, इस समय में कई सारे पेंटिंग्स हैं, वो पेंटिंग्स वहाँ पर बनाया गया, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो पेंटिंग थी वो अजंता की पेंटिंग थी, ठीक है। तो एक केव थी, उस केव के अंदर अभी उन्होंने जाके कई सारे पेंटिंग्स है, कई सारे स्ट्रक्चर्स वहाँ पर आपके बनाए। और आप यहाँ पे देखोगे कि स्पेशली कई सारी जो पेंटिंग है वो गुप्त समय पे या गुप्ता समय जो था उस गुप्त समय पे वहाँ पर उनका डेवलपमेंट किया गया। तो कई सारे जो बौद्ध भिक्षु वगैरह थे वो वहाँ पर जाते थे, बड़े बड़े विहार वहाँ पे बने थे। ऑलरेडी मैं विहार और चैत्य आपको बना चुका हूँ। तो विहार का डेवलपमेंट हुआ, चैत्य का डेवलपमेंट हुआ, यहाँ पे कई सारे जो बुद्ध साधु संत है वहाँ पर जाते थे, उन्होंने फिर पेंटिंग्स वगैरह हैं उसका निर्माण किया। अब ये पेंटिंग जो थी ये एक तरह से रिलीजियस पेंटिंग थी, हिंदू धर्म की भी कुछ पेंटिंग आपको मिलेगी यहाँ पे। तो इनमें बुद्ध की जो जातक स्टोरीज़ हैं या बुद्ध की दूसरी जो स्टोरीज़ हैं उन स्टोरीज़ के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलती है। और ये जो केव्स वगैरह हैं उनके अंदर आपको लाइट वगैरह तो होती नहीं थी, तो आपकी मशाले वगैरह लेके अभी पेंटिंग वगैरह वहाँ पर आपका प्रॉपर तरीके से बनाया गया। और जो नेचुरल कलर है, जो प्राकृतिक रंग है, चाहे वो पेड़ पौधों के हों या आपका जो ओकरे होता है, चूना पत्थर है या ओकरे या फिर गेरू वगैरह होता है, उसका उपयोग करके बड़े लेवल पे इस प्रकार के जो पेंटिंग्स है वो पेंटिंग्स वहाँ पर आपकी बनाई गई और अलग अलग प्रकार के कलर्स वहाँ पर यूज़ किए गए। ये एक सबसे फेमस पेंटिंग है अजंता की, ठीक है। तो इस प्रकार की पेंटिंग्स बनाई जाती थी। खैर इनका कलर तो अब तो उड़ चुका है, लेकिन फिर भी उनको कुछ कुछ रेनोवेट करने की कोशिश की गई है, कुछ नेचुरल तरीके से है। अगर उस समय आप देखो कितनी सुंदर मूर्ति लगती होगी ये, अभी भी अगर आप देखोगे तो उसके चेहरे के जो एक्सप्रेशन है, जो मूर्ति है उसका अगर एक्सप्रेशन आप देखोगे तो इट्स वेरी कंपैशनेट, काफ़ी अच्छे से वहाँ पे दिख रहा है। तो जो भी पेंटर रहा होगा उसने कितने सुंदर तरीके से उसको बनाया होगा और I think कि मोनालिसा भी उसके सामने क्या लगेगी इस प्रकार की पेंटिंग्स के कारण। लेकिन हमारा ये दुर्भाग्य है कि हमने जो विदेशी चीज़ें हैं या उन चीज़ों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया एज़ कंपेयर टू हमारे देश में जो डेवलप है उन चीज़ों को, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं किताबों की या बुक्स की। तो बुक्स उसके बारे में क्या बोलती हैं, किताब उसके बारे में क्या बोलती है। तो किताबों के अंदर आप देखोगे तो कई सारे वेद लिखे गए। हमने पहले वेदों के बारे में बात कर चुके हैं चैप्टर नंबर थ्री के अंदर कि the story of the books वगैरह उसके अंदर। बट उसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कई सारे जो पुराण्स हैं, कई सारे एपिक्स लिखे गए, स्पेशली महाभारत और आपके <coughs> इस प्रकार की रचनाएँ वहाँ पर आपकी लिखी गई। उसके बाद अभी आप देखोगे तो कई सारे आपके जो उस समय और भी कई सारे हीरोज़ थे उनकी स्टोरी है, वो स्टोरी वहाँ पर लिखी गई, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो स्टोरी थी वो थी आपका सिलापत सिलापद्दीकरम की स्टोरी थी। तो ये एक तमिल एपिक है, तमिल की स्टोरी है और 1800 साल पहले जो स्टोरी है ये इलिंगो करके एक व्यक्ति थे, उन इलिंगो नाम के व्यक्ति ने सिलापद्दीकरम करके स्टोरी है, ये स्टोरी यहाँ पे लिखा। अब ये जो स्टोरी थी ये दो व्यक्तियों की थी, एक लव ट्रायंगल था कि उसके बीच में कोवलम नाम का एक मर्चेंट था, एक व्यापारी वहाँ पर आपका हुआ करता था और उसके साथ में उसकी जो वाइफ थी तो कनंगी उसकी वाइफ हुआ करती थी। लेकिन उसके बावजूद उसने जो उसकी जो एक वहाँ पर एक कोर्ट के अंदर एक लेडी थी उसका नाम था माधवी, तो माधवी से उसको प्यार हो जाता है, है ना, वो लव स्टोरी वगैरह उनकी चलती है। बट उसके बाद जो कोवलम है और जो कनंगी है वो पूरा एरिया छोड़ के, मतलब वो राज्य है वो राज्य छोड़ के वहाँ से आपके चले जाते हैं, ठीक है। जब वो जहाँ पे जाते हैं तो वहाँ पर जाने के बाद मदुरई है, मदुरई वहाँ पे जाते हैं। अब मदुरई जब जाते हैं तो जो जो कनंगी का पति है उसके ऊपर आरोप लगाया जाता है कि उसके पति ने किसी दूसरे व्यक्ति का जो कुछ एक व्यापारी था उसका धन वगैरह वहाँ पे चुराया, उसका हार वगैरह वहाँ पर आपका चुराया है और बाकी उसने चुराया नहीं था, तो उसके ऊपर बड़ा झूठा आरोप लगाते हैं। और वहाँ का जो किंग था मदुरई का, तो वो कोवलम को जो डेथ सेंटेंस है, डेथ सेंटेंस देता है और जो कनंगी है वो उस ही वॉज वेरी एंग्री और उसने पूरी मदुरई को, तो पूरे मदुरई को वहाँ पर आपको जला दिया था। ऐसा कहा जाता है स्टोरी में कि पूरी मदुरई को उसने वहाँ पर आपका उसका सर्वनाश कर दिया था। तो उसी के ऊपर जो सिलापतिकरम है उसकी पूरी स्टोरी है कि किस प्रकार से जो वुमन है अपने पावर से सब कुछ डिस्ट्रॉय कर सकती है, सब कुछ आपका भंग कर सकती है। उसका एक और स्टोरी था, it's called the Mani Mekalai है, तो ये भी एक तमिल स्टोरी आपकी वहाँ पर उसके अंदर लिखी गई है। और इसके अंदर आपका चौदह सौ साल पहले अभी एक सतनार करके एक व्यक्ति थे, उन्होंने इस स्टोरी को वहाँ पर आपके साउथ के अंदर लिखा था। स्पेशली वहाँ पे जो कोवलम और जो माधवी है, तो story of the daughter of Kovalam और माधवी है, उनकी एक बेटी थी, तो उसकी बेटी की स्टोरी उसने मनी मेकलम मेकलाई के अंदर उसको आगे कंटिन्यू किया है। तो ये दो एपिक हैं, ये बताते हैं किस प्रकार से, किस प्रकार लव स्टोरी या किस प्रकार से जो घटनाएं हैं वहाँ पे होती थी, और उनका जो एक सोशल एंगल है, सामाजिक जो एंगल है, उस सामाजिक एंगल को उसके द्वारा बताया जाता था। ठीक है, उसके बाद कई सारे रिलीजियस स्टोरीज और भी हैं। अगर आप देखोगे हिंदू धर्म की कई सारी स्टोरीज़ हैं, कई सारे जो पुराण्स हैं, कई सारे पुराण बाद में लिखे गए, है ना, तो वो तकरीबन अठारह पुराण आपके होते हैं। तो अलग अलग पुराण हैं, वो गॉड और गॉडेस की स्टोरीज़ हैं, विष्णु, शिव, दुर्गा, पार्वती, इन सब की स्टोरीज़ उस के अंदर वहाँ पर आपको लिखी गई और बताया कि किस प्रकार से इन लोगों ने संसार की रचना की, किस प्रकार से दुनिया बनाई, किस प्रकार से रूल्स रेगुलेशन बनाए, कि कई सारी स्टोरीज़ हैं, वो स्टोरीज़ हमको सीखने को मिलती है। तो इस प्रकार से धीरे धीरे जो स्टोरीज़ के द्वारा जो भारत का डेवलपमेंट है या उसके विकास की जो गाथा है, वो विकास की गाथा को वहाँ पर हम जोड़ सकते हैं। अब जो पुराण लिखे गए, तो अगर हमने वेद की बात की तो वेद जो थे वो काफ़ी एक टफ लैंग्वेज में, या बोल सकते हैं कि वैदिक संस्कृत है, उस वैदिक संस्कृत में लिखा गया था। लेकिन जब पुराण लिखे गए तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई किया गया, क्योंकि तकरीबन आप देखोगे सिक्स सेवन सेंचुरी के बाद, स्पेशली जब गुप्ता पीरियड भारत में आया, तो गुप्ता पीरियड के आने के बाद जो संस्कृत है उसका उपयोग काफ़ी बड़ी मात्रा में होने लगा। उसके पहले पाली और जो दूसरी लैंग्वेजेस थी वो बड़े लेवल पर डेवलप होती थी, लेकिन गुप्ता के बाद धीरे धीरे इनका उपयोग होने लगा। और स्पेशली जब बाद में जो पुराण लिखे गए, और ज़्यादातर आप पुराण आप देखोगे तो अधिकतर पुराण जो हैं वो आपके गुप्ता पीरियड के अंदर या गुप्त समय पर लिखे गए। It's called the golden age of the Indian history, या हिंदुओं की, हिंदू धर्म की जो है एक गोल्डन एज उसको कहा जाता है, स्वर्णिम युग कहा जाता है। तो उन्होंने सिंपल संस्कृत के जो वर्सेस हैं वुमन उसके ऊपर लिखे, बट ये जो पुराण वगैरह होते थे इनको वुमेंस को, शूद्र को, इन दोनों को पढ़ने का उनको राइट्स नहीं होता था। उसको सुन सकते थे लेकिन उसको पढ़ नहीं सकते थे। तो ये इस प्रकार से आपको बताता है किस प्रकार से वुमन के साथ में या जो जो शूद्र थे उनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था, इन चीज़ों को भी लेके। खैर कई सारी वुमन राइटर्स भी हमको मिली हैं, कई सारी महिलाएं मिली जिन्होंने इस प्रकार की जो स्टोरीज़ वगैरह हैं, कई सारे पुराणों को लिखने में उनका मदद किया है। ठीक है, उसके अलावा दो इंपॉर्टेंट आपके जो एपिक थे, एक था आपका महाभारत और दूसरा जो एपिक था वो है आपका रामायण। तो दो इंपॉर्टेंट एपिक वहाँ पर आपके लिखे गए, और दोनों जो एपिक हैं आपके पुराण और जो महाभारत हैं, इनको भी आपके जो ऋषि व्यास थे, वेद व्यास थे, उनके द्वारा लिखा गया। फिर वाल्मीकि जी हैं, उन्होंने बाद में रामायण लिखा, और इसी रामायण को बाद में फिर सिक्सटीन सेंचुरी में जब ऐसा लगा कि जो राम है उनकी महिमा लोग समझ नहीं रहे हैं या लोग राम से दूर हो रहे हों, तो उसके लिए फिर तुलसीदास जो थे उन्होंने सिक्सटीन सेंचुरी के एंड में, मतलब तकरीबन फिफ्टीन नाइन्टी सेवन ईयर बताया जाता है कि उस साल पे उन्होंने जो रामचरितमानस है वो रामचरितमानस उन्होंने वहाँ पर आपका रामायण के अंदर वहाँ पर आपका लिखा हुआ था। ठीक है, उसका जो ऑर्डिनरी लोग थे, आम लोग थे, उन्होंने कई सारी स्टोरीज़, कई सारी जो कहानियाँ हैं वो कहानियाँ उन्होंने लोगों को बताई कि।
ये तो अभी पहले तो हमने पुराण वगैरह की बात करी कि पुराण वगैरह में क्या था, लेकिन स्पेशली जो लोग थे, आम लोग थे, उन्होंने कई सारी स्टोरीज़ वगैरह लोगों को सुनाई। जैसे पंचतंत्र का स्टोरी है या जातक स्टोरी है, तो ये आम लोगों की स्टोरी थी और इन स्टोरियों के द्वारा आपके लोगों को बताया गया। <clears throat> ये अजंता में आप देखोगे तो वहाँ पर आपको जातक स्टोरीज़ और कई सारी स्टोरीज़ थी। उन स्टोरियों के माध्यम से या उन कहानियों के माध्यम से धीरे धीरे जो विकास है वो विकास वहाँ पर आपका होता गया। लोगों के बारे में इन्फॉर्मेशन या जो ये जो भी कहानियाँ वगैरह थी उसे इतिहास के बारे में हमको पता चलता गया। उस समय के सोशल इकोनॉमिक जो कंडीशन थी उस कंडीशन से हम लोग रूबरू होते गए, ठीक है। उसका कई सारी जो किताबें थी वो साइंस के ऊपर या विज्ञान के ऊपर लिखी गई। तो भारतीय जो विज्ञान है या भारतीय जो साइंस है उसका विकास काफ़ी पहले के समय पर आपका हो गया था। और स्पेशली अगर आप यहाँ पर देखोगे, स्पेशली आप देखोगे आर्यभट्ट थे तो जाने माने मैथमेटिशियन थे और उन्होंने आर्यभट्टियाम करके किताब है, तो आर्यभट्टियाम करके किताब वहाँ पर आपका लिखा था। और उस समय पे उन्होंने इस प्रकार से आपके जो सन है तो उन्होंने बोला कि जो सूर्य है वो राइज होता है, then sunrise और सनसेट दोनों चीज़ें होती है, मतलब कहीं ना कहीं जो है मूवमेंट उसके अंदर हो रहा है। तो उन्होंने पहली बार सनराइज सनसेट या जो जो पृथ्वी जो है वो सूर्य के आसपास घूमती है उस कंसेप्ट को बताया। इवन जो अर्थ का जो आपका जो परिधि है, सर्कमफरेंस है, उसको उन्होंने मेजर करना वहाँ पर आपको बताया। तो इस प्रकार के कई सारे एक्सपेरिमेंट है। इस पर जो ग्रहण वगैरह होते हैं या आपके जो इक्लिप्स होते हैं उनको बताया कि किस प्रकार से इक्लिप्स वहाँ पे होता है। तो पहले तो माना जाता है कि जो पृथ्वी है वो पूरी दुनिया का केंद्र है, पूरी संसार का केंद्र है और सभी जो ग्रह हैं इंक्लूडिंग the सन वो पृथ्वी के आसपास वहाँ पर आपका चक्कर लगाते हैं। कुछ लोगों का मानना था कि जो सन है वो स्टेबल है और सब कुछ स्टेबल है, कुछ भी मूव नहीं होता है। फिर कुछ बोला गया कि धरती जो है वो फ्लैट है, फिर बोला गया धरती जो है वो आपकी it call आपकी स्क्वायर है या रेक्टेंगल हो सकती है, है ना। तो अलग अलग जो स्टोरीज़ हैं, अलग अलग थ्योरीज वहाँ पर आपकी चलती थी, बट उन्होंने आर्यभट्टियाम में इन सबको वहाँ पर आपको ख़त्म किया, ठीक है। सर्कमफ्रेंस कैलकुलेट की। उसके अलावा जो वराहमिहिर और जो ब्रह्मगुप्त थे उन्होंने एंड भास्कराचार्य थे, ऐसे कई सारे राइटर्स थे, ऐसे कई सारे संत थे और मैथमेटिशियन थे जिन्होंने कई सारे जो थ्योरीज है वो कई सारी थ्योरीज आपको अलग अलग विज्ञान को लेके अलग अलग थ्योरी थी, ठीक है। अब उसके अलावा एक सबसे इंपॉर्टेंट जो थ्योरी थी वो थी ज़ीरो की। तो ज़ीरो दिया मेरे भारत ने, दुनिया को तब गिनती आई, ठीक है। तो <laughs> वो स्टोरी सही है। तो पहले जो ज़ीरो था, तो रोमन्स की हम बात करें तो रोमन्स जो इस प्रकार से वन टू ऐसे करके नंबर्स हैं, वो नंबर्स वहाँ पर आपके लिखते हैं, ठीक है। बट उनको ज़ीरो नहीं पता था, उनको अगर टेन लिखना है तो वो ये टेन लिखेंगे या उनको इलेवन लिखना है तो इस प्रकार से वो नंबर्स वहाँ पे इस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है। तो इलेवन ट्वेल्व, बट उनको ज़ीरो का नॉलेज नहीं था। जब तक ज़ीरो नहीं आया तब तक जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन है या बाकी जो गिनती है उनको करना था थोड़ा मुश्किल था। सोचो ना, अगर मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगा, मैं आपको बोलूँगा लिखो थ्री प्लस टू, तो यू आर गेटिंग कंफ्यूज कि क्या लिखूंगा मैं, अगर फाइव भी लिखूंगा तो फाइव तो मैंने लिख दिया, मैं बोलूँगा दो सौ प्लस तीन सौ, तो वो दो सौ लिखना तो मुझे भी नहीं आता कैसे आता है, बट हाँ मुझे ये पता है कि इंटरनेशनल न्यूमरल्स जो है यहाँ पर ये होते हैं। तो पहले जो रोमन्स थे इस प्रकार के जो नंबर्स हैं उन नंबर्स को वहाँ पर आपको लिखते थे और उनको फिर बाद में जब ज़ीरो आया तो यूरोपियंस जो आपके अरब लोग थे, स्पेशली अरब्स भारत के साथ में ट्रेड होता था, आपको मैंने बताया था, तो इस प्रकार जो ट्रेड है, व्यापार है, वो उस समय पर जो जीरो की इन्फॉर्मेशन है या ज़ीरो के बारे में जानकारी है वो यूरोप तक ले गए और फिर धीरे धीरे यूरोपियन जो लोग थे उनको जीरो के बारे में पता चला, शून्य के बारे में पता चला, ठीक है। उसके अलावा जो आयुर्वेद आयुर्वेद था, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. पहले लोग आयुर्वेद से काफ़ी दूर आते थे। ऐसी कई सारी आयुर्वेद के अलावा भी कई सारे आपके जो आयुष हैं, चाहे वो योग हो, चाहे वो नेचुरोपैथी हो, ठीक है, तो सिद्धा हो, ऐसी कई सारी टेक्नोलॉजीज़ थी उस समय। इस प्रकार की कई सारी मेडिकल प्रोसेसेस थी जिसके द्वारा व्यक्तियों का इलाज किया जाता था। उसमें सुश्रुत का नाम भी आपने सुना होगा। तो स्पेशली यहाँ पर आपके जो चरक हैं, Charak is a very important person जिन्होंने ये सब चीज़ ली पहली और दूसरी सेंचुरी में। फिर सुश्रुत हुए फोर्थ सेंचुरी में, और ऐसे कई सारे चरक संहिता, चरक ने वहाँ पर आपको लिखा है, सुश्रुत संहिता है वो सुश्रुत ने आपको लिखा है। तो इस पर कई सारे जो सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट हैं उनके बारे में या अलग अलग चीज़ें वहाँ पर आपको बताई थी। इवन सुश्रुत और इन लोगों ने कई सारे जो ऑपरेशंस वगैरह करने के लिए उसके लिए चीज़ें स्टार्ट की। सुश्रुत ने पहली बार जो कुछ इंसान के जो शरीर में जो हड्डियाँ हैं तो तीन सौ दस ऐसी कुछ हड्डियाँ बताई। इवन उन्होंने आपके जो जॉ की हड्डी है या जो आपके जो जॉइंट्स होते हैं उन जॉइंट्स को भी उन्होंने वहाँ पे काउंट किया। तो उस प्रकार से उन्होंने कई सारे कैलकुलेशन किए, कई सारे औजार वगैरह इंट्रोड्यूस किए जो आपके जो सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट आजकल होते हैं, तो वो इंस्ट्रूमेंट उस समय भी उपयोग किए जाते थे उनके द्वारा, लोगों की सर्जरी करते थे। रूट कैनाल करने का एग्जाम्पल है, या आपके किड जो किडनी में स्टोन है उसको निकालने के कई सारे औजार, कई सारे एग्जाम्पल्स ऐसे मिले हैं। इवन ट्यूमर निकालने के लिए कई सारे ऑपरेशंस होते हैं। तो काफ़ी बड़े डेवलपमेंट वहाँ पर विज्ञान के उस समय हुए हैं। खैर वो चीज़ें अब बहुत ज़्यादा उसकी इन्फॉर्मेशन है हमारे पास, लेकिन मेडिकल साइंस ने इतना डेवलपमेंट कर चुका है, जो एलोपैथिक मेडिकल एजुकेशन है इतना विकास कर चुका है कि उन चीज़ों के बारे में हमारा ध्यान जो है वो नहीं जाता है, ठीक है। तो ये कुछ स्टोरीज़ आपकी हुई, क्या चीज़ें होती थी। उसके अलावा चाइना में आपके तकरीबन उन्नीस सौ साल पहले जो पेपर है वो पेपर इंट्रोड्यूस हुआ, और यहाँ पर आपका जो काइलून नाम का एक व्यक्ति था, है ना, तो उसने भी उसको पहली बार उसको इंट्रोड्यूस किया और उसने जो फाइबर या क्लॉथ या रॉप वगैरह है उसको पीट पीट के उसका एक पल्प बनाया और उससे पेपर का डेवलपमेंट जो है वहाँ पर आपका किया था। तो इस प्रकार से पेपर का डेवलपमेंट हुआ, और पेपर का जो डेवलपमेंट हुआ, पेपर का जो विकास हुआ, पेपर का इंट्रोडक्शन के बाद दुनिया में काफ़ी बदलाव हुआ। तो दो चीज़ें जनरली बोली जाती है, एक आपका व्हील है मतलब जो पहिया है उसका इंट्रोडक्शन, उसकी डिस्कवरी, और दूसरा पेपर का डिस्कवरी। ये दो चीज़ें ऐसी लैंडमार्क थी दुनिया मानव के इतिहास में जिन्होंने पूरे मानव के इतिहास को, मानव की पूरी जो इतिहास है, पूरा हिस्ट्री है, उसको बदल के रख दिया, ठीक है। तो ये बात हुई चैप्टर नंबर ट्वेल्व की। अगले लेक्चर में हम चैप्टर नंबर जो इलेवन है उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। So that's over this lecture, thank you.